Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Access से रिलेटेड है। पहले एक्सेस को ओपन करेंगे यहाँ से A double C double S, तो ये एक्सेस ओपन कर लेता हूँ। मैं एक्सेस का दो हज़ार इक्कीस यूज कर रहा हूँ। अगर आपके पास दो हज़ार सात हो तो आपको एक अलग से क्वेरी बनानी पड़ती है, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है, आपको ब्लैंक database पे जाना है। ये ब्लैंक database पे जैसे ही आते हैं तो आपके सामने सिनेरियो कुछ इस तरीके का आता है। ये सॉफ्टवेयर जो है सैलरी मैनेजमेंट का है, ठीक है। तो यहाँ से क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं और database का नाम चेंज नहीं कर रहा हूं मैं। और यहाँ से जाएंगे व्यू पर और यहाँ से डिजाइन व्यू पे आएंगे और इसे मैं नाम दे देता हूँ सैलरी मैनेजमेंट। क्या नाम दे देते हैं? सैलरी मैनेजमेंट, ठीक है। तो ये सैलरी मैनेजमेंट नाम दे दिया और यहाँ पर देख सकते हैं ये आईडी आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एम्प्लॉय आईडी, क्या करेंगे, एम्प्लॉय अंडरस्कोर आईडी। तो यहाँ पे रख दिया एम्प्लॉय आईडी और यहाँ पे ऑटो नंबर ही रखा है क्योंकि ऑटोमेटिक ये नंबर जनरेट करता रहेगा। और यहाँ पे लिख देता हूँ name underscore of underscore employee, ठीक है। तो ये हो गया नेम ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। और फिर यहाँ पर शॉर्ट टेक्स्ट आएगा। अब आपको अगर दो हज़ार सात यूज करते होंगे तो यहाँ पे शॉर्ट टेक्स्ट लॉन्ग टेक्स्ट के बजाय केवल टेक्स्ट डेटा टाइप मिलेगा, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर अब इनकी सैलरी कितनी बन रही है वो चीज यहाँ पर आएगी। तो ये सैलरी आएगी यहाँ पर और सैलरी को हम क्या रखेंगे, करेंसी डेटा टाइप। क्या रखेंगे, करेंसी, ठीक है। और इसके बाद से हम क्या करेंगे, यहाँ पे सैलरी जो भी इनकी बन रही है उस पर कुछ पीएफ कटेगा। तो पीएफ यहाँ पे आ, आ, कितना परसेंट कटेगा, P F in percentage, P F deduct in percentage कर देते हैं। यहाँ पे फील्ड का नाम डिडक्ट इन परसेंट, ठीक है। तो ये पीएफ डिडक्ट इन परसेंट कर दिया, इस तरीके से लिख सकते हैं, या आप एक काम कर सकते हैं यहाँ पे परसेंट इस तरीके से भी कर सकते हैं। बीच में चाहे तो अंडरस्कोर लगा सकते हैं, यहाँ पर आप अंडरस्कोर लगाएंगे तो ज्यादा बेटर है। तो यहाँ पे अंडरस्कोर लगा के लिखिएगा गैप देने के बजाय, ठीक है ना। तो मैं भी यहाँ पे अंडरस्कोर लगा लेता हूँ ये इस तरीके से, और एक यहाँ पे परसेंट और इनके बीच में भी एक अंडरस्कोर लगाएंगे तो ये लगा दिया, ठीक है। और यहाँ पर क्या रखेंगे, यहाँ पर रखेंगे नंबर। और ये ध्यान रखिएगा कि नंबर रखने के बाद यहाँ पर आपको आना है, ये जो दिख रहा है ना लॉन्ग इंटीजर, इसको हटाना है, यहाँ पे आपको बनाना है डबल। तो यहाँ पे डबल बना लीजिएगा इसे, और यहाँ पे फॉर्मेट रख लीजिएगा परसेंट। क्या रखना है, फॉर्मेट परसेंट रखना है, ठीक है। तो ये काम हो गया है। अब क्या करना है, अब यहाँ पे पीएफ अमाउंट कैलकुलेट करना है, पीएफ अमाउंट अंडरस्कोर अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे पीएफ अमाउंट कैलकुलेट होकर के आना चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से कैलकुलेटेड डेटा टाइप का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो ये कैलकुलेटेड डेटा टाइप हो गया हमारा। और यहाँ पर आकर के क्या करेंगे, यहाँ से सीधा हम सैलरी को उठाएंगे। तो S A L A R Y salary आ गया, स्क्वायर ब्रैकेट में ही देना, S A L A R Y salary हो गया। और सैलरी को यहाँ पर हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पीएफ। पीएफ हो गया, जैसे लिखा गया बिल्कुल वैसे ही लिखिएगा, अगर कैपिटल स्मॉल का डिफरेंस करेंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। डिडक्ट इन परसेंट, ठीक है, P E R C E N T, ठीक है, ये हो गया। अब इसको बंद करेंगे। अच्छा यहाँ पर भी अंडरस्कोर लगा लीजिएगा, यहाँ पर देखिए अंडरस्कोर छूट रहा है तो ये लगा लिया। अब यहाँ पे इसको बंद करेंगे और बंद करने के बाद ओके करेंगे और ओके करने के बाद यहाँ से जाएंगे और ये देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा टेबल डिजाइन, तो यहाँ से क्लिक कीजिएगा व्यू पे और यहाँ से ओके कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सारा कुछ आ चुका है, देख सकते हैं। अब आराम से आप पीएफ अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे देखिए, एम्प्लॉय आईडी तो कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है, तो अपने आप आएगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे नेम ऑफ एम्प्लॉय लिखते हैं, ठीक है, जैसे राकेश जायसवाल, एक एम्प्लॉय का नाम लिख दिया हमने राकेश जायसवाल, ठीक है। सैलरी कितनी है, तेईस हजार रुपए, तेईस हजार, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, ठीक है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड कर दिया। अब यहाँ पे इनका पीएफ कितना कटेगा, जैसे मान लीजिए पीएफ इनका कट गया पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट कटा तो उसके हिसाब से यहाँ पे पीएफ अमाउंट आ जाएगा, ठीक है, अपने आप आ जाएगा। फिर यहाँ पे गौरव सिंह, गौरव सिंह ये लिख दिया और यहाँ पर इनका भी सैलरी कितना है, तो इनका सैलरी बीस हजार है, तो यहाँ पे बीस हजार कर देते हैं। और यहाँ पर पीएफ कटेगा तो पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से यहाँ पे देख रहे हैं सारा कुछ कैलकुलेट होता चल रहा है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे सारी डिटेल डालेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये दो हज़ार इक्कीस ज्यादा बेटर है मुझे लगता है कि दो हज़ार सात से, क्योंकि आप क्वेरी नहीं बनानी पड़ रही है, सीधा सीधा एक ही बार में काम हो जा रहा है, ठीक है। अब इसको मैं क्लोज करता हूँ सेव करके, और यहाँ से हम क्या करेंगे, एक फॉर्म बनाएंगे। तो फॉर्म के लिए कहाँ जाएंगे, फॉर्म विजिट से जा सकते हैं या नेविगेशन से जा सकते हैं, यहाँ से नेविगेशन से भी आप जा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से मोर फॉर्म पे भी जा सकते हैं। तो फिलहाल हम कहाँ से जाएंगे, हम ब्लैंक फॉर्म लेते हैं। ब्लैंक, ये जो ब्लैंक दिया है ना, यहाँ से ब्लैंक फॉर्म लेंगे और ब्लैंक फॉर्म लेकर के हम कहाँ जाएंगे, डिजाइन व्यू पर। और डिजाइन व्यू पे आने के बाद यहाँ पर आपको शो टेबल नजर आएगा। तो हमारे पास तो एक ही टेबल है, तो हम इसी टेबल को ले लेंगे और इसमें जो भी फील्ड्स हमने दिए हैं उन सबको लेंगे। तो ये हो गया एम्प्लॉय आईडी और ये हो गया नेम ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। ये जो ये एरिया है इसको यहाँ से बढ़ाने के लिए हमको यहाँ से इस तरीके से करना होगा। तो थोड़ा इधर लाएंगे और यहाँ से इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। ये इसको बड़ा किया और यहाँ से इसको क्या करेंगे, छोटा करेंगे, ठीक है। ये इस तरीके से हो जाएगा। और यहाँ से आकर के इसको थोड़ा बड़ा कर दीजिए और यहाँ से थोड़ा छोटा कर दीजिए, ये इस तरीके से हो गया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सैलरी आएगी, सैलरी, तो यहाँ पे सैलरी आ गया, ठीक है, देख सकते हैं ये सैलरी है, ठीक है। और फिर यहाँ पे पीएफ डिडक्ट जो भी है तो वो यहाँ पे आ गया और इसी तरीके से पीएफ अमाउंट आ गया। तो ये सारा कुछ आ गया है। अब हमको क्या करना है, इसको इस तरीके से थोड़ा छोटा करना है, इसको इधर कर लेते हैं सारा, ठीक है। एक साइड में रहेगा तो ठीक दिखेगा ये, तो ये यहाँ पे कर लिया हमने और सैलरी को यहाँ पे कर लेते हैं, एक साइड में रखते हैं इसको, ठीक है। और ये पीएफ अमाउंट यहाँ आएगा, ठीक है। और एम्प्लॉय का नेम जो है हम यहाँ रख ऊपर रख देते हैं। तो ये सब हो गया है। अब हमको क्या करना है, इसको थोड़ा छोटा करना है और बैकग्राउंड में कोई इमेज देना चाहते हो तो यहाँ से लगा सकते हैं। फिलहाल ऐसा कोई हमारा ये नहीं है कि हम बैकग्राउंड में इमेज लगाना चाहते हैं। इसको सेलेक्ट करके थोड़ा बोल्ड कर लेते हैं, तो ये बोल्ड हो गया और यहाँ से कलर चेंज कर लेंगे तो ये डार्क में हो जाएगा और ये थोड़ा ठीक दिखेगा। अब यहाँ से हमको सीधा कहाँ जाना है, सीधा हमें जाना है फॉर्म डिजाइन पे, व्यू पे क्लिक करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये पूरी डिटेल इस तरीके से आपको दिखाई पड़ रही है। ये चीजें छिपती हुई नजर आएंगी तो आप डिजाइन व्यू पे जाके इसे सही कर लीजिएगा। यहाँ से जाइएगा, देखिए ये पीएफ इन परसेंटेज जो है ये थोड़ा सा इस तरीके से दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक को सेलेक्ट करेंगे केवल इसी को, और यहाँ से इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। ये यहाँ से जा करके इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लीजिएगा और यहाँ से इसको थोड़ा छोटा कर लीजिएगा, तो ये जो है इस तरीके से हो जाएगा। ये देखिए ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो जाएगा और ये आसान भी है, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि बात समझ में आई होगी कि ये कैसे करना है आपको। इसको भी थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा और बाकी सब तो ठीक ही है। यहाँ से आप व्यू पे क्लिक कीजिएगा तो ये इस तरीके से दिखेगा, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ कि ये बात समझ में आई होगी कि आपको कैसे इस तरीके की सैलरी स्लिप जो है इस तरीके से पीएफ कैलकुलेट हुआ करना हुआ या सैलरी स्लिप बनानी हुई तो आप किस तरीके से ये बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप छोटे छोटा बड़ा कर सकते हैं और ये जो भी फील्ड्स यहाँ पे आपने दिए हैं जो भी यहाँ पे उनको छोटा बड़ा किया जा सकता है। यहाँ से जाके ये देखिए यहाँ से इधर से मैं करता हूँ तो ये छोटा बड़ा हो जाएगा और यहाँ पीएफ अमाउंट नहीं दिख रहा होगा तो आपको ये दिखने भी लगेगा। तो अब ये इस तरीके से नजर आएगा। तो ये बहुत आसान है। I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कैसे पीएफ अमाउंट कैलकुलेट करना है, ठीक है। ये पीएफ कैलकुलेट करने के लिए सॉफ्टवेयर था, मैंने कैसे बनाया आप देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे कैलकुलेशंस हुए हैं, तमाम कैलकुलेशंस आपको पता चले होंगे। लेकिन थोड़ी सी दिक्कत तो तब होगी जब आप रिपोर्ट जनरेट करेंगे। तो रिपोर्ट जब जनरेट करेंगे तो क्या होगा, आइए देखते हैं। यहाँ से क्रिएट पे जाएंगे, ये क्रिएट आपको दिख रहा है। पहले तो इस फॉर्म को सेव करते हैं, तो यहाँ से जाके इसको सेव करूंगा। इसे मैं सैलरी एफ के नाम से सेव करता हूँ, सैलरी फॉर्म, ठीक है, सैलरी फॉर्म के नाम से सेव कर दिया, S A L A R Y. अब यहाँ पर हम जाएंगे कहाँ से, क्रिएट पे जाएंगे। क्रिएट पे जाने के बाद क्या करेंगे, यहाँ से हमें रिपोर्ट डिजाइन करना है। तो रिपोर्ट डिजाइन करने के लिए आप रिपोर्ट डिजाइन पे जा सकते हैं या रिपोर्ट विजार्ड ले सकते हैं, ठीक है। तो रिपोर्ट विजार्ड हम नहीं ले रहे हैं, हम क्या करेंगे पहले उसकी क्वेरी बनाएंगे। तो ये क्वेरी विजार्ड पे जाएंगे, ये विजार्ड पे आए और यहाँ से सिंपल क्वेरी लेकर के, और ये सारे फील्ड्स हमें चाहिए तो ये ले लिया हमने। नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करके फिर नेक्स्ट करेंगे और यहाँ से इसको मॉडिफाई करेंगे और फिनिश करेंगे, तो ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है ना। अब क्या करना है हमें, हमें यहाँ पर जो है हम ये चाहते हैं कि तो हम यहाँ पे कहाँ से खोजेंगे, तो यहाँ पे फॉर्म फॉर्म के अंदर देखेंगे, ये जो फॉर्म है यहाँ पर आएंगे और फिर कौन सा फॉर्म है हमारा, तो सैलरी एफ है, और इस सैलरी एफ के अंदर हम एम्प्लॉय आईडी के बेस पे सारा काम करेंगे, यानी एम्प्लॉय आईडी ही यूनिक फील्ड है हमारे में, ठीक है। देख लीजिए, इसको मैं थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ, देखिए इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ से ओके करिएगा और ओके करके क्या करना है, सिंपली यहाँ रन पे क्लिक नहीं करना है, आपको इसको सेव करना है, इस क्वेरी को सेव करना है। तो सैलरी मैनेजमेंट क्वेरी के नाम से ये सेव हो गया, ठीक है।
अब इसको क्लोज कर देते हैं और क्लोज करने के बाद इसी के बेस पे रिपोर्ट डिजाइन करेंगे। तो यहाँ से जाएंगे और रिपोर्ट विजार्ड पे जाएंगे, विजार्ड पे गए। अब सैलरी मैनेजमेंट क्वेरी के बेस पे रिपोर्ट डिजाइन करना है, तो ये देखिए सैलरी मैनेजमेंट क्वेरी आ रहा है, ये ले लिया हमने, सारा फील्ड्स ले लिया। यहाँ पर जाएंगे, नेक्स्ट करेंगे और ये एम्प्लॉय आईडी के बेस पे हम सर्च करेंगे हर बार, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और यहाँ आउटलाइन कर देते हैं या ये दिया हुआ adjust the field with show all fields on a page ये लिखा हुआ है, ये सब सेलेक्ट वेलेक्ट करके यहाँ पे आर कर देते हैं, क्योंकि रिपोर्ट है ना तो क्वेरी तो है नहीं, तो रिपोर्ट हो गया, तो यहाँ आर कर देते हैं, आर से ये पता चलेगा कि ये रिपोर्ट है और यहाँ से मॉडिफाई कर देंगे। तो जब मॉडिफाई करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से नजर आएगा। देखिए सैलरी मैनेजमेंट है ना, तो यहाँ पर चाहे तो आप इसको हटा सकते हैं, ये हटा देंगे तो ये इस तरीके से आएगा और इसको थोड़ा ऊपर कर दीजिएगा, ठीक है। अब ये देखिए एम्प्लॉई आईडी का फील्ड जो है ये काफी बड़ा हो गया, तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लीजिए, यहाँ से भी इसको छोटा कर सकते हैं आप चाहे तो, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा इस तरीके से छोटा कर लीजिएगा और छोटा करने के बाद ये जो सैलरी दिख रहा है आपको, इसको इधर से खींच करके थोड़ा इधर की तरफ लेके आइएगा ताकि सारी चीजें एडजस्टेबल हो जाए, सारी चीजें हमें दिखे कायदे से, ठीक है ना। फिर यहाँ पे इस पे क्लिक करके इसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं इस तरीके से, यहाँ पे एडजस्ट कीजिए, फिर यहाँ से एडजस्ट कीजिए इसको, फिर यहाँ से जाइएगा तो इस पे जा करके इधर करिएगा इस तरीके से, और फिर पीएफ अमाउंट जो है यहाँ पर आएगा और ये इस तरीके से हो जाएगा। और ये करने के बाद यहाँ से पीएफ अमाउंट को इधर लेके आएंगे और पीएफ अमाउंट जब इधर आएगा तो इसको थोड़ा सा ये फील्ड बढ़ानी होगी ताकि हमको प्रॉपरली सारी चीजें दिखाई दे। अब यहाँ से क्या करना है, इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है। ये जो दिख रहा है ना, ये पूरा ही डेटा इस तरीके से सेलेक्ट करिएगा और सेलेक्ट करके क्या करना है, यहाँ से होम पे जाना है और होम पे जा करके और यहाँ से इसको ब्लैक कलर का कर लेते हैं ताकि ये देखने में सुविधा हो, आसानी हो, तो इसलिए, ठीक है। और बस ये हो गया। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इसे सेव कर लेना है इस रिपोर्ट को, तो ये सेव ही हो गया। अब इसको क्लोज करते हैं और इस फॉर्म को भी क्लोज करते हैं। अब क्या करेंगे, अब जब कि हम इस फॉर्म को ओपन करेंगे तो इस फॉर्म में जो भी ओपन है, जैसे मान लीजिए ये एम्प्लॉई आईडी वन वाला ओपन है तो यहाँ पे टू कर देते हैं। अभी टू वाला ओपन है, अब यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एम्प्लॉई आईडी टू की ही पूरी डिटेल आपको दिखाई पड़ रही है। देखिए यहाँ पर केवल और केवल एम्प्लॉई आईडी टू का ही केवल डिटेल दिखाई पड़ रहा है। लेकिन अगर फॉर्म में चेंजेस होते हैं, जैसे मान लीजिए फॉर्म में हमने एम्प्लॉई आईडी वन कर दिया, जब आप रिपोर्ट पे आएंगे तो आपको यहाँ से एक बार रिफ्रेश करना होता है और फिर यहाँ पर आपको एम्प्लॉई आईडी वन वाली की ही पूरी डिटेल दिखाई पड़ेगी। तो इस तरीके से आपकी सैलरी मैनेजमेंट <clears throat> का सॉफ्टवेयर जिसमें कि आप पीएफ कैलकुलेट कर सकते हैं, बना सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको पूरी बात समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this.